नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो में मैं आपके साथ unloading of flammable solvent in storage tank इसके बारे में बात करने वाला हूँ। PDIS या ADIS या तो डिप्लोमा इन इंडस्ट्रियल SAFTY के अंदर आपको एग्जामिनेशन में क्वेश्चन इसके बारे में पूछा जाता है। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार का रहता है, prepare checklist and a procedure of unloading of flammable solvent in a storage tank. यानी कि Flammable Solvent जो है उसको आपको Unloading करना है STORAGE TANK के अंदर थ्रू the tankers. तो उसका आपको पहले से चेकलिस्ट तैयार करना है और उसका प्रोसीजर क्या रहेगा उसको फॉलो भी करना है ताकि कुछ भी इंसिडेंट या एक्सीडेंट ना बने। दोस्तों दूसरी बात की SAFETY रिलेटेड मैंने वीडियो काफ़ी सारे बनाया है, वो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाल दी है। अगर आपको कुछ देखना चाहते हैं तो उसमें से देख सकते हैं। और अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बाजू में दिए बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जैसे ही नया वीडियो आएगा वो आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। Following checklist points shall be follow while unloading flammable solvent, यानी कि हमको चेकलिस्ट जो है उसको जो जो पॉइंट फॉलो करना है वो कौन सा कौन सा है देखते हैं आगे। First of all avoid splash filling, second filling pipe touching bottom यानी कि deep pipe, third one reduce filling rates, fourth one control of overflow यानी कि आपको जब भी STORAGE TANK रहता है वहाँ पे ओवरफ्लो ना हो जाए उसके लिए भी एक कुछ ऐसा सिस्टम डेवलप करना चाहिए ताकि वहाँ पे जब भी आप Unloading कर रहे हैं तभी ऑटो स्विच ऑफ हो जाए। इसकी वजह से आप इंसिडेंट या एक्सीडेंट से बच सकते हैं। टैंकर बॉटम BONDING पर ग्राउंडिंग यानी कि जब भी टैंकर Unloading आप कर रहे हैं तो Unloading के टाइम पे आपको टैंकर को ग्राउंडिंग करना चाहिए ताकि उसके अंदर जो स्टैटिक कुछ जनरेट है जो दिखता नहीं है हमको, बट उसकी वजह से कुछ इंसिडेंट एक्सीडेंट हो सकता है। इसीलिए आप टैंकर की बॉटम को ग्राउंडिंग कर देंगे तो वो जो भी स्टैटिक जनरेशन रहेगा वो ग्राउंडिंग हो जाएगा। और six number avoidance of switching load, seven number safe sampling, eight number use of metallic dip rod for level measurement या और मैनुअल गेजिंग। तो उसके अंदर टैंकर के अंदर कुछ मैनुअल गेज भी रहता है और अभी रिसेंटली सिस्टम जो है डीसीएस सिस्टम उसके ज़रिए आपको डायरेक्टली डीसीएस पे भी दिखाता है कि कितना टैंकर भरा हुआ है और कितना लेवल उसमें दिखा रहा है। तो आप डायरेक्टली ऑटो आपको डीसीएस पे सिग्नल भी मिल जाता है। और आप अगर मैन्युअली कुछ करना चाहता है तो मेटालिक डीप रोड से भी लेवल मेजरमेंट कर सकते हैं। Nine number, switching off vehicle engine during loading पर Unloading ऑपरेशन, यानी कि आप जब भी लोडिंग Unloading का ऑपरेशन कर रहे हैं तभी आपको व्हीकल का इंजन जो है वो स्विच ऑफ रखना चाहिए या तो बंद कर देना चाहिए। Tenth number, blocking of vehicles, blocking of wheels to avoid accidental movement and hitting against equipment, pipelines and structures. Eleventh number, provision of emergency shut off for excess flow check valves. Twelfth number, proper line up between tanker and storage tank, यानी कि आपको टैंकर और स्टोरेज के बीच में प्रॉपरली लाइन अप होना चाहिए। Thirteen number, availability of escape routes during emergency including avoidance of tanker movement nearer to plant operating areas. अगर कुछ लोडिंग Unloading के टाइम पे इमरजेंसी आ गया तो आपको एक्सेप्ट रूट का पता होना चाहिए, इमरजेंसी रूट होना चाहिए वहाँ पे। Fourteen number, display of product name, UN number, NFPA hazards code symbol, hazchem code, emergency contact details, phone numbers, address etcetera सभी कुछ वहाँ पे डिस्प्ले इसके साथ साथ होना चाहिए। जैसे कि मैंने पहले भी एमएसडीएस के बारे में वीडियो बनाया हुआ है दोस्तों, आप उसको देख लीजिएगा ताकि उसमें डिटेल में आपको पता चल जाएगा। एनएफपीए HAZARDS कोड के बारे में भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, वो देख लेंगे तो आपको आगे का इसके बारे में सब कुछ पता चल जाएगा डिटेल में। Fifteen number, approval licensing by statutory authority. तो आपको अप्रूवल जो भी आप लोडिंग Unloading के करना है उसके बारे में स्टैट्यूटरी अथॉरिटी से जो भी लाइसेंसिंग लेना है आपको वो, और अप्रूवल जो भी चाहिए, एरिया कोडिंग के लिए भी उसका प्रॉपर लाइसेंस रहता है, वो आपको करवाना चाहिए। Sixteen number, provision of fire protection equipment including exhaust spark arrester, यानी कि आपको वहाँ पे फायर प्रोटेक्शन इक्विपमेंट का प्रोविज़न भी जो जगह पे आप लोडिंग Unloading कर रहे हैं वहाँ पे होना चाहिए। और जो भी व्हीकल है उसको एग्जॉस्ट जो रहता है उसके लिए स्पार्क अरेस्टर भी लगा होना चाहिए।
Seventeen number availability of personal protective appliances यानी कि PPA and ensuring their uses, यानी कि आपको जहाँ पे लोडिंग Unloading कर रहे हैं और जो केमिकल है उसके हिसाब से आपको वहाँ पे पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट अवेलेबिलिटी होनी चाहिए और वो कैसे यूज़ करना है वो भी मालूम होना चाहिए। सिर्फ ऐसा नहीं है कि हमको मालूम नहीं है पीपीए दे दिया तो ऐसे इंसिडेंट एक्सीडेंट हो जाता है। इसके लिए first of all loading Unloading करने से पहले जो भी पीपीए वहाँ पे लगता है, जिस टाइप का लगता है, उसके हिसाब से उसका कैसे यूज़ होता है उसका लोगों को जो लोडिंग Unloading कर रहा है उसको ट्रेनिंग भी देना चाहिए। लास्ट में 18 नंबर फर्स्ट एड बॉक्स, यानी कि वहाँ पे आजू बाजू में इमीडिएटली इमरजेंसी में जो भी अगर फर्स्ट एड कर सकते हैं तो वो उसका बॉक्स वहाँ होना चाहिए और फर्स्ट एड बॉक्स के अंदर सभी मटेरियल्स मेडिसिन्स होनी चाहिए। Thank you for watching my video. दोस्तों, आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा ताकि आपको मेरा नया आने वाला वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा।